Maths के Pole Verification में आज का प्रश्न पिरामिड का है। अक्सर थ्री डी मेंसुरेशन में पिरामिड और प्रिज्म को लोग इग्नोर करके चलते हैं, लेकिन प्रिज्म और पिरामिड का कॉन्सेप्ट बहुत ही आसान होता है। आमतौर पर जब भी हम थ्री डी थ्री डी मेंसुरेशन की बात करते हैं तो ज़्यादातर जो मेन फिगर होते हैं जैसे क्यूबाइड, क्यूब, सिलेंडर, कोन, स्फीयर तक ही हम सीमित रह जाते हैं। लेकिन प्रिज्म और पिरामिड को आते आते हम चीज़ों को भूल जाते हैं। बट यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, आप पिरामिड और प्रिज्म को भी अच्छी तरह से समझ सकते हैं। आप पिरामिड को अगर आप फील करें तो पिरामिड एक बहुत अच्छा फिगर है जो कि बाकियों फिगर की तरह रिलेट करेगा। अगर आपने थ्री डी मेंसुरेशन के अंडर कुछ फिगर को रीड किया होगा, थ्री डी, थ्री डी आप मेंसुरेशन कहिए, थ्री डी मेंसुरेशन के अंडर अगर आपने जो है कुछ फिगर को फील किया होगा, जैसे आपने अगर क्यूब पढ़ा है, ठीक है, क्यूब पढ़ा है, आपने क्यूबाइड पढ़ा है, आपने सिलेंडर अगर पढ़ा है, जनरल जो फिगर होते हैं अक्सर किसी भी एग्जाम के लिए पढ़ाए जाते हैं, आपको पता है, आ, सिलेंडर पढ़ा है, कोन पढ़ा है और स्फीयर पढ़ा है। तो कुछ फिगर की कॉमन जानकारी आपको होनी चाहिए। जैसे बात अगर हम क्यूब की कभी करें तो हम जानते हैं कि एक डाइस की तरह होता है, नीचे सरफेस पर वर्गाकार आकृति होती है। अब इसी आकृति को अगर हम लोग यहाँ पर एक शेप देकर, जैसे हम जिस कमरे में खड़े हैं, अगर इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों बराबर होती तो जो हमारा फर्श होता उतना ही छत, बाकी उतनी ही सभी दीवारें, यह पूरा हमारा जो स्ट्रक्चर है जिसमें हम खड़े हैं ये हमारा क्या होता, घनाकार होता। इसी को हम अंग्रेजी में क्यूब कहते हैं। जैसे आप देखिए तो यह क्यूब का शेप यहाँ पर आपके सामने बनकर आया है, जिसमें आपने नोटिस किया कि हमारे पास यह बेस था, यह बेस था, ये हमारा फर्श है। अगर आप नोटिस करिए, जैसे अगर हम वहां से सोचें, बाकी ये छत है, ये जो अभी नया क्रिएट हुआ छत है, बाकी चार और दीवारें हैं, जो एक मेरे सामने है, एक मेरे पीछे, एक बगल है, एक बगल है, एक फर्श और छत को हमने नोटिस किया है। इसी टाइप से क्यूबाइड होता है जिसमें सतह जो होती है वो आपकी आयताकार होती है, बाकी दीवारें आपकी क्रिएट हो जाती हैं। सिलेंडर आपने देखा होगा सतह जो है वो बेलनाकार होता है, सॉरी वृत्ताकार होता है। सतह हमारा वृत्ताकार होता है, जैसे कुआं है, पाइप है, ये सब हमारे सिलेंडर के एग्जाम्पल होते हैं। इसी का अगर वन थर्ड कर देते हैं हम लोग यहाँ पर सर्कल पर, सर्कल पर ही हम लोग इसकी छत ना बना के, जैसे इसमें देखो डायरेक्ट यहाँ पर नीचे फर्श पर भी बेलन वृत्त था तो छत पर भी हमने वृत्त बनाया। वही काम यहाँ पर थोड़ा सा चेंज कर दें कि नीचे तो हम सर्कल लें और ऊपर केवल एक पॉइंट कर दें। जैसे आपने तराजू देखी होगी, कौन सी तराजू, जो हम आज की डेट में आधुनिक तराजू की बात नहीं कर रहा हूँ, जो तराजू पहले गांव में यूज की जाती थी, इस तरह का एक पालड़ा बना करके ऐसे दो तरफ बनाया जाता था, इधर और इधर, और एक यहाँ पर जैसे इसकी ही बात किया जाए तो इसको तीन ऐसे बिंदु लेकर के इसको जोड़ दिया जाता था। आपने नोटिस किया होगा, तीन ऐसे बिंदु लेकर जोड़ दिया जाता था और एक स्टैंड के माध्यम से इस तरह से देखिए, जैसे अगर हम यहाँ पर भी बनाएं तो ऐसे आपने तराजू देखा होगा, ठीक है, यहाँ पर एक लगा करके बैलेंस किया जाता था। तो जो इतना ही केवल भाग है, इतना ही भाग है जो यहाँ पर शंकु की तरह बिहेव करता है। अगर हम नीचे वृत्ताकार कर दें और चीजों को एक पर्दे के या कपड़े के माध्यम से कवर करके लेके आगे बढ़ जाएं, तो वही हमारे पास क्या हो जाता था, एक शंकु की तरह बिहेव करता था।
अब उसी शंकु को अगर हम लोग यहाँ पर एक ऐसे स्ट्रक्चर में लाएं, मतलब शंकु में हमने नोटिस किया कि फर्श पर एक, एक सर्कल है और ऊपर उसको ले जाके एक जगह पर, जैसे नीचे सर्कल है और एक जगह बिंदु ऐसे करके उसके सभी पार्ट को ऐसे मिला करके ज्वाइन कर दिया गया है। मतलब उसकी कोई छत नहीं है, उसकी दीवारें ही उसकी छत है। आपने मेले में तंबू देखा होगा, नीचे वृत्ताकार सतह है, ऊपर ले जाकर उसको ऐसी जगह जोड़ दें कि पूरा का पूरा कपड़े से ऐसे स्ट्रक्चर क्रिएट कर दिया जाए, तो उसी को हम शंकु कहते हैं। पिरामिड भी कुछ इसी तरह से ही होता है, जो मैंने अभी यहाँ पर तराजू वाला सिस्टम बनाया है। आप इनमें से किसी फिगर को ले लो, इवन आप ट्रायंगल भी ले लो, आप किसी भी ऐसे फिगर को ले लो जो टू डी हो। टू डी होने का मतलब वह त्रिभुज हो, वह कोई भी चतुर्भुज हो, कोई भी चतुर्भुज मतलब वह आयत हो, वह वर्ग हो, वह समांतर चतुर्भुज, वह किसी प्रकार का चतुर्भुज हो, वह पेंटागन हो, वह हेक्सागन हो, वह हेप्टागन हो, मतलब कुछ भी हो, कोई भी एक पॉलीगन हो, अगर हम उस पॉलीगन को बेस बना लें, मतलब सतह ऐसे जमीन जैसे जिस कमरे में ऐसे फर्श बना लें, एक बिंदु देखो जैसे वहां पे स्पॉटलाइट पड़ी है, वहीं पर पॉइंट कर दे जो सेंटर पे हो, और ऐसे हम उसको कपड़े से जोड़ दें, तो जो फिगर आपके सामने बनकर आएगा वो पूरी तरह से पिरामिड हो जाएगा। उसी को हम पिरामिड कहते हैं। थोड़ा सा पिरामिड को ऐसे समझ लीजिए तो आपको क्लियर हो जाएगा, पिरामिड का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। मतलब आप कुछ भी बेस ले लो, बेस में जैसे हमने कहा हम ट्रायंगल ले लें, ठीक है, बेस में अगर हम ट्रायंगल ले लें, ये देखिए एक त्रिभुज हमने ऐसे नोटिस किया, त्रिभुज है तो त्रिभुज कुछ भी हो सकता है, समबाहु हो सकता है, विषमबाहु हो सकता है, समकोणी हो सकता है, किसी भी प्रकार का हो सकता है। यहाँ पर हमने एक सेंटर ले लिया, इसको भी इससे ज्वाइन कर दिया, इसको भी इससे ज्वाइन कर दिया और इसको भी इससे ज्वाइन कर दिया, तो ये बन गया पिरामिड। ठीक है, आपने एक वर्ग ले लिया, आयत ले लिया, जो मर्जी आप ले सकते हो। आप यहाँ पर एक बिंदु सोचो, इसको भी जोड़ दिया, इसको भी जोड़ दिया, इसको भी जोड़ दिया, इसको भी जोड़ दिया, बन गया पिरामिड। ठीक है, यहाँ पर बस ध्यान इतना देना, अच्छा बेस है नीचे का, और बेस है तो ऊपर हमारे पास एक सेंटर, जैसे सर फर्श है तो फर्श से यहाँ पर पॉइंट है, सबको ले जाके ऐसे जोड़ दिया, जिससे हमारा एक पिरामिड क्रिएट हो गया। ऐसे अगर आपके पास मान लो कि, मान लीजिए आपके पास एक पेंटागन है, ठीक है, एक आपके पास पेंटागन है जिसमें पांच भुजाएं हैं। अब पांच भुजाएं हैं तो यहाँ पर हमने एक पॉइंट कर दिया, इससे मिला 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 दिया, बन गया एक पिरामिड। हेक्सागन हो, हेक्सागन हो, देखिए ध्यान से, सारे फिगर को बेस बनाकर हम एक पिरामिड क्रिएट कर सकते हैं। इससे मिला दिया, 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 तो बन गया पिरामिड। इस सब पिरामिड की तरह बनकर सामने आ रहा है। ठीक है, अब हमको इसके फार्मूलों को थोड़ा सा क्लियर करना पड़ेगा, पिरामिड का फार्मूला कैसे क्रिएट होता है। जैसे आपने कोन पढ़ा है, ध्यान से देखिएगा, कोन में हमने, हो सकता है आपको पढ़ाया हो या आपने ऑलरेडी पढ़ा हो, कोन बहुत कॉमन फार्मूले को बनाता है। इसकी अपनी एक सेंटर की रेडियस, मतलब सर्कल नीचे होता है, बेस है, बेस मतलब सर्कुलर है तो सर्कल की अपनी एक रेडियस है।
और इस पॉइंट से इसकी लेंथ को इसकी हाइट कहते हैं। जब भी हम लोग इसके आयतन की बात करते हैं, इसका वॉल्यूम क्या होता है, हमेशा किसी भी स्ट्रक्चर का वॉल्यूम क्रिएट करना बहुत आसान होता है। बेस एरिया मतलब इसका बेस क्या है, जैसे देखिए बेस इसका क्या है, सर्कल है, तो हम इसके वॉल्यूम को हम सर्कल सिलेंडर से रिलेट करते हैं। जो सिलेंडर का होता है उसका वन थर्ड हो जाता है, one upon three into base area into base into height, ये करना होता है इसके वॉल्यूम के लिए। तो यहाँ पर बेस बेसिकली बेस मत लिखिए, बेस एरिया लिखिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर सोचो अगर हमें इसका वॉल्यूम क्रिएट करना है तो वन अपान थ्री होगा, बेस इसका सर्कल है और सर्कल का एरिया क्या होता है, pi r square, into height कर दीजिए एच, यही इसका वॉल्यूम हो जाता है। अब हमारे पास मान लीजिए इसी कोन की तरह कोई भी पिरामिड है, कोई भी पिरामिड है, वो चाहे आपका त्रिभुज के आधार पे हो, चाहे उस चतुर्भुज के आधार पे हो, चाहे वृत्त के आधार पे हो, मतलब किसी भी आधार पर हो। मान लीजिए वह चतुर्भुज के आधार पर है, चतुर्भुज नीचे है तो ध्यान से देखिए, चतुर्भुज मान लो रिक्टेंगल है जिसकी अपनी लंबाई है, जिसकी अपनी चौड़ाई है, ये पॉइंट है। अब सबको इससे मिलाइए, सबको इससे मिलाइए तो आपको समझ में आएगा कि एक पिरामिड क्रिएट हुआ है। अब पिरामिड क्रिएट हुआ तो यहाँ से इस सतह तक की जो दूरी होती है, बेसिकली आपको ध्यान देना पड़ेगा कि जैसे हम यहाँ पर हैं तो ये जो सतह है ना, ये सतह है, यहाँ पॉइंट है, तो यहाँ से इसकी जो दूरी होती है उसी को हाइट लिया जाता है। जो जनरली ऐसे कुछ क्रिएट करके दिखाया जाता है कि यहाँ पर हाइट बनती है इसकी, ठीक है, सेंटर पे जो आके मिलकर मीट करती है। हम कुछ उस तरह के फिगर और वीडियो के माध्यम से हम आपको जैसे प्रिज्म क्रिएट किए हैं, बनाए हैं, वैसे पिरामिड भी समझा देंगे। अब यहाँ पर अगर मुझे इसका आयतन निकालना हो तो आयतन के लिए उसी तरह से फार्मूला चलेगा, एक बटा तीन होगा इंटू बेस, बेस यहाँ पर क्या है, लंबाई गुणे चौड़ाई, मतलब आयत था तो लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, और ए वाली ऊंचाई। इस तरह से कर देने से हमें क्या पता चलेगा, इसका आयतन पता चलेगा। जो प्रश्न आपको वेरिफिकेशन में दिया था, मैंने प्रश्न तो पढ़ा ही नहीं, क्वेश्चन देखते ही मतलब चीजें दिमाग में चलने लगती हैं। आपने नोटिस किया एक पिरामिड का आधार का क्षेत्रफल, मतलब जो सरफेस है वो बताया नहीं क्या है, लेकिन उसका क्षेत्रफल हमको दिया है, और साथ साथ हमें ऊंचाई पता है 10 सेंटीमीटर, तो हमसे उसका आयतन पूछा जा रहा है कि आयतन बेसिकली क्या हो जाएगा, ठीक है। आपने देखा कि यहाँ पर हमें जो सही उत्तर मिला है केवल 28% लोगों से मिला है। मैंने भी स्टिक किया तो 190 से सही उत्तर बनकर आ रहा है, बट 28% लोगों ने दिया है, बाकी सब लोग गलत किए हैं भाई। तो आप समझिए, जो भी रहा हो, अगर हम वॉल्यूम की बात करेंगे पिरामिड की, रूल है one upon three into base area, ठीक है, बेस एरिया इंटू हाइट, यही तो फार्मूला अभी हम लोगों ने डिस्कस किया। तो वन अपान थ्री करिए और बेस एरिया मतलब बेस को आपको खुद क्रिएट नहीं करना है, ऑलरेडी बेस एरिया इसने दिया है 57, हम भी लिख देंगे 57 into distance between the point to the surface that is called the height, जो कि 10 दिया है।
तो तीन से इसको डिवाइड करिए उन्नीस आया, उन्नीस गुणे दस कर दीजिए एक सौ नब्बे आ जाएगा सेंटीमीटर क्यूब, घन सेंटीमीटर इसको कहते हैं, जो कि यहाँ पर देखिए ट्वेंटी एट परसेंट लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है। मैं इसका कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्चुअल एक वीडियो आपको दूंगा जिसमें पिरामिड को अच्छे से एक्सप्लेन करा दूंगा, कौन कौन से फिगर कैसे पिरामिड क्रिएट करते हैं, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। पिरामिड का एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको अक्सर मिलेगा, छोटा सा ही प्रश्न है लेकिन एक नंबर देता है जब भी एग्जाम में, तो बड़ी अच्छी अनुभूति खुशी की होती है। निश्चित तौर पर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने प्रोवाइड भी किया आपको और Pole Verification में भी रखा। तो आप ऐसे प्रश्नों पर ध्यान दीजिए, ऐसे प्रश्नों को करिए और प्रतिदिन के पोल पार्टिसिपेशन में अपने को इन्वॉल्व रखिए। डिस्क्रिप्शन में दिया गया टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए, क्वेश्चंस देख करके सोल्यूशन दीजिए, सही से आंसर करिए और जब भी वीडियो जाए तो उस पार्टिसिपेशन में भी इन्वॉल्व करिए अपने आप को, सही से आंसर पढ़िए, समझिए। जो भी आपको कंफ्यूजन हो वीडियो के नीचे उसको कमेंट बॉक्स में जरूर हमें बताएं। वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें। उस तरह की एक्टिविटी में प्रतिदिन के इन्वॉल्व रहने के लिए हमें भी मोटिवेट करते रहें, जिससे कि हमें भी एक एनर्जी मिलती रहे और हम भी आगे करने के लिए प्रेरित रहें। बाकी अगले पोल क्वेश्चंस के साथ मैं फिर से मिलूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.